Hey guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको एक बेहद ही अमीर शहर के बारे में बताने वाले हैं जिसका नाम है MACAO. दोस्तों MACAO अपने ब्लैक सैंड बीचेस, कसीनो, आलीशान लग्जरियस जिंदगी जीने का तरीका के लिए जाना जाता है। दोस्तों MACAO में एक से बढ़कर एक रिसोर्ट और बाजार लगते हैं। एक समय के दौरान पुर्तगाल के उपनिवेश होने की वजह से MACAO में चीन के साथ साथ यूरोपीय शैली भी भरपूर मात्रा में झलकती हुई नजर आती है। इसके अलावा MACAO टावर एडवेंचरस का भी गढ़ माना जाता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस छोटे से शहर में भी बड़े ही जोरों शोरों से वैश्यवृत्ति जैसे कामों को करी जाती है और इस काम को यहाँ पर कानूनी रूप से मान्यता भी दिया गया है। MACAO की जी डी पी का तकरीबन आधा हिस्सा जुए से आ जाता है और ये तकरीबन हर साल के पैंतालीस अरब डॉलर के बराबर है, जो लॉस वेगस की तुलना में सात गुना ज्यादा है। दोस्तों अगर बात करें MACAO के पूरे क्षेत्रफल के बारे में तो ये शहर है तो बहुत छोटा, लेकिन फिर भी MACAO का पूरे क्षेत्रफल मात्र एक सौ पंद्रह दशमलव तीन स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है। लेकिन MACAO को पूरे दुनिया भर में सबसे घनी आबादी वाले शहरों में गिना जाता है, जहां पर केवल तैंतीस किलोमीटर के एरिया में छह लाख नागरिक बसे हुए हैं। दोस्तों MACAO चाइना का एक विशेष क्षेत्र होने की वजह से इस शहर को एक खास सुविधाएं प्रदान करी जाती है और बाकी देशों के कानून भी इस शहर पर लागू नहीं किए जाते। दोस्तों MACAO एक ऐतिहासिक शहर का सम्मान रखता है और सैकड़ों सालों से चीन से जाने वाले रेशम का एक महत्वपूर्ण केंद्र बना रहा है। लेकिन आज के समय में MACAO एकदम चकाचौंध से भरा, पूरे मौज मस्ती के साथ साथ एक जगमगाता शहर है। इसके साथ ही अगर बात करें MACAO के पूरे पॉपुलेशन के बारे में तो इस शहर की पूरी जनसंख्या छह लाख साठ हजार के करीबन है। दोस्तों क्या आपको यहाँ का ये बात पता है कि MACAO के पूरे पॉपुलेशन का तकरीबन पंचानवे प्रतिशत आबादी चाइनीज लोग बसे हुए हैं। दोस्तों MACAO शहर में तकरीबन चार सौ सालों तक पुर्तगालियों द्वारा अपना शासन चलाया गया था और उसके बाद दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में पुर्तगालियों ने MACAO शहर को चीन के हाथों में सौंप दिया और इस शहर को सौंपते समय एक समझौता करी गई जिसमें चीन ने MACAO को पूरे पचास सालों तक राजनीतिक आजादी दे रखी है। दोस्तों चीन के दक्षिणी पूर्वी तट पर स्थित ये जगह दो व्यवस्थाओं का एक नमूना है। दोस्तों MACAO के प्रसिद्धि का सबसे बड़ा कारण यहाँ की कसीनो और गैम्बलिंग की दुनिया है। यहाँ पर यू एस के लॉस वेगस के बाद यहाँ पर सबसे ज्यादा कसीनो देखने को मिलते हैं। MACAO के नज़ारे बेहद ही अलग होते हैं, पूरे चौबीस घंटे माहौल रंगीन ही बना रहता है। इसके साथ ही यहाँ पर पैसे के रूप में चलने वाली करेंसी को मैकनीस पटाखा कहते हैं, जो एक मैकनीस पटाखा हमारे भारत देश में तकरीबन नौ रुपए सैंतीस पैसे के बराबर आता है। दोस्तों MACAO में स्थित ब्लैक सैंड बीच पूरे विश्व के सबसे सुंदर समुद्री तटों में से एक है। पूरे दुनिया के अलग अलग देशों के लोग काले रंग के रेत को देखने के लिए इस समुद्री तट को देखने के लिए जाते हैं, जहां का नीला साफ पानी, हरे रंग की चट्टानें और काले भूरे रंग की बालू किसी भी लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर लेती है। इस बीच पर टूरिस्ट बारबेक्यू का भी भरपूर आनंद उठाते हैं। दोस्तों MACAO में स्थित ताइपा गांव और बाजार आपके मनों को मोह लेने के लिए काफी है।
दोस्तों, पुर्तगाली शैली की विशालकाय इमारतें गांव में देखे जाना एक सामान्य है। यहाँ पर आपको पहले के समय में काफी प्राचीन मंदिर आसानी से देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों, वैसे तो MACAO शहर में पुर्तगालियों के गए हुए काफी साल बीत चुके हैं, लेकिन आज के समय में भी यहाँ के नागरिक पुर्तगालियों के छोड़े गए संस्कृति के अनुसार से ही अपना जीवन व्यतीत करना पसंद करते हैं। यहाँ का खाना काफी लजीज होता है, जो टूरिस्टों को काफी ज्यादा पसंद भी आता है। दोस्तों, अगर बात करें MACAO में आधिकारिक रूप से बोले जाने वाली भाषा के बारे में, तो यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज एक के बजाय दो दो को बनाया गया है, जिसमें पहला चाइनीज और दूसरा पुर्तगीज है। दोस्तों, MACAO पहले के समय में सस्ते नशे और भ्रष्टाचारी से भरा पड़ा था। इसके साथ ही यहाँ पर वेश्याओं को आसानी से सड़कों पर घूमता हुआ देखा जाता था, लेकिन चीन के आने के बाद इस शहर में काफी तेजी से बदलाव आना शुरू हो गया और आज के समय में यहाँ पर टूरिस्टों की काफी ज्यादा भीड़ लगी रहती है। इसके साथ ही एक शहर के रूप में MACAO की कोई भी राजधानी नहीं है। दोस्तों, MACAO में रहने वाले लोगों की औसतन आयु पचासी सालों तक सीमित रहती है और इस शहर में प्रत्येक साल भारी मात्रा में बारिश होती है, जो पूरे साल एक नम जलवायु के लिए महत्वपूर्ण योगदान भी देती है। दोस्तों, MACAO की अधिकांश महिलाएं या तो अच्छी कंपनियों में काम करती है या फिर कसिनो, बार वगैरह जगहों पर डांस करके पैसे कमाने का एक जरिया बनाती है। दोस्तों, इस शहर के नाइट क्लब्स में आप वो सारी चीजें कर सकते हैं जिसके लिए आपको थोड़े पैसे खर्च करके वो कर सकते हैं जो आपने पहले कभी सपने में भी नहीं देखा होगा। तो दोस्तों, ये थे MACAO से जुड़ी कुछ अमेजिंग बातें। अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे दिए गए बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। फिर मिलते हैं ऐसे ही अगले इंटरेस्टिंग वीडियो को लेकर, तब तक के लिए बाय बाय।